दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, सभी राशन कार्ड धारकों को अपना ई Kyc कराने की जो प्रक्रिया है इससे पूरी करनी है। ऐसे में काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो अपने राज्य में नहीं है, जैसे जो बिहार के खासकर निवासी है और किसी अन्य राज्य में रहते हैं, उन लोगों को अपना ई Kyc करवाने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही है। इन चीज़ों को देखते हुए बिहार सरकार ने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन कल के डेट में ही जारी किया है, जिसमें पूरी गाइडलाइन बता दी है कि आप किस राज्य में रहते हैं तो अपना Kyc जो है राशन कार्ड में वहाँ नहीं करवा सकते हैं, उसकी भी जानकारी दे दी गई है। तो उन राज्य में अगर आप रहते हैं तो आपको अपना ई Kyc कराने की प्रक्रिया आपको अपने राज्य यानी बिहार में आकर ही करवानी होगी। लेकिन जो राज्य का नाम मैं बताऊंगा उस राज्य में अगर आप नहीं रहते हैं, उसके अलावा आप अन्य किसी भी राज्य में रहते हैं तो अपना ई Kyc की प्रक्रिया आप उसी राज्य में पूरा करवा सकते हैं। ये पूरी अपडेट ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग बताई गई है, जिसके बारे में मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इससे लगातार अपडेट के लिए चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिलती रहेगी। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं और डिटेल जानकारी आपको राशन कार्ड में ई Kyc के बारे में आपको बताते हैं। अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बिहार सरकार खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के द्वारा 20 जून 2024 के डेट में ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था। एक और नोटिफिकेशन देखेंगे, बिहार सरकार खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के द्वारा ही जारी किया गया है। राशन धारियों के ई Kyc और आधार सीडिंग हेतु ये महत्वपूर्ण सूचना जो है जारी किया गया है। अब इसमें क्या कुछ बताए गए हैं, आइए पूरी जानकारी विस्तार से समझाते हैं। सबसे पहले ये जो नोटिफिकेशन दिए गए हैं, इस नोटिफिकेशन को जितने भी समाचार पत्र आप देखते हैं उसमें प्रकाशित करने के लिए यहाँ पर ये विज्ञापन एक नंबर पेज में दिया गया है और दो नंबर पेज में जो जानकारी दिए गए हैं ये आम नागरिकों को जानना बेहद जरूरी है। जैसे बताया गया है, बिहार सरकार खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग, इसके अलावा राशन धारियों के लिए ई Kyc आधार सीडिंग हेतु महत्वपूर्ण सूचना ये जारी किया गया है। पहला पॉइंट इन्होंने बताया है कि भारत सरकार से प्राप्त निर्देश एवं माननीय सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली में दायर वार्ड में प्राप्त आदेश के आलोक में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम अंतर्गत राशनधारियों के सभी सदस्यों का ई Kyc आधार सीडिंग कराया जाना यहाँ पर जरूरी है। मतलब क्या है कि जो माननीय सर्वोच्च न्यायालय है इनके द्वारा ये आदेश दिया गया है कि जितने भी राशन कार्ड धारक है उनके राशन कार्ड में जितने भी सदस्यों का नाम है उन सभी का ई Kyc होगी और उनका आधार सीडिंग की प्रक्रिया होगी। ई Kyc जब कराएंगे तो आपका आधार सीडिंग ऑटोमेटिक हो जाता है, जिसमें कोई परेशानी नहीं होती है। अब उसके अलावा यहाँ पर बताया गया है कि राज्य के सभी राशन धारियों को सूचित किया जाता है कि वे अपने राज्य के किसी भी जन वितरण प्रणाली दुकान पर आप जाकर वहाँ पर जो पॉस मशीन होते हैं इसके द्वारा आप निःशुल्क में अपना ई Kyc जो है करवा सकते हैं। मतलब क्या है कि अगर आप मान लीजिए बिहार से है और बिहार के आप किसी भी ज़िला में रहते हैं तो उस ज़िला में आप आसानी से ये जो ई Kyc है वो करवा सकते हैं। अपने कोई भी राशन डीलर के पास जाएंगे और उनके पास जो पॉस मशीन है इसके मदद से आपका आधार नंबर या आप अपना राशन नंबर देंगे, आपका Kyc हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत तब होता है जब आप बिहार से है, बिहार के अन्य स्टेट में आप बिहार के अलावा रहते हैं तो वहाँ पर दिक्कत है। उसको लेकर इन्होंने बताया है कि साथ ही राज्य के वैसे राशनधारी जो अपने जीविका या अन्य कारणों से राज्य से बाहर रहते हैं, इनमें कुछ राज्यों का नाम इन्होंने बताया है, जैसे गुजरात हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, इसके अलावा झारखंड हो गया, कर्नाटका हो गया, उड़ीसा हो गया, पुडुचेरी हो गया, राजस्थान हो गया, तमिलनाडु हो गया, तेलंगाना हो गया, इसके अलावा उत्तराखंड हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया एवं पश्चिम बंगाल हो गया। इन राज्यों को छोड़कर बाकी जो राज्य इसमें शामिल नहीं किए गए हैं, अगर उस राज्य में आप रह रहे हैं तो वैसे व्यक्ति भी अपने जो नज़दीकी जन वितरण प्रणाली विक्रेता है उनके पास जाकर अपना ई Kyc आधार सीडिंग करवा सकते हैं। लेकिन ये जो कुछ राज्यों का नाम यहाँ पर दिए गए हैं, इन राज्यों से अगर आप आते हैं, इन राज्यों में अगर आप रहते हैं तो आप अपना ई Kyc इन राज्य में नहीं करवा सकते, ये सुविधा वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी। तो इन राज्य वाले लोगों को क्या करना है, आपको अपने राज्य बिहार आकर ही Kyc करवानी है। अब कहेंगे सर ये ई Kyc हम कब तक करवा सकते हैं वो बताइए। तो देखिए इसका पहले डेडलाइन जो था 30 जून रखा गया था। मैं अभी आपको जो है कई सारे अलग-अलग न्यूज़ के आर्टिकल आपको दिखाता हूँ। ये जो है एबीपी न्यूज़ आप जानते होंगे, काफ़ी बड़े न्यूज़ नेटवर्क है, इनके द्वारा ये अपडेट दिया गया है कि राशन कार्ड धारकों को अब सरकार के द्वारा जो है तोहफा दिया गया है, ई Kyc कराने की जो अंतिम तिथि है वो बढ़ा दी गई है। अब आप सभी का अंतिम तिथि कब तक है तो उसके बारे में भी यहाँ पर बताया गया है कि अब इससे बढ़ाकर जो है 30 सितंबर 2024 तक कर दिए गए हैं। इसके अलावा एक और आर्टिकल मैं दिखाता हूँ, ये हिंदुस्तान का है। हिंदुस्तान खबर के बारे में तो आप जानते ही होंगे। यहाँ पर भी इन्होंने बताया है कि सरकार ने दी बड़ी खुशखबरी, अब 30 सितंबर तक बिना ई Kyc को भी आपका जो है राशन मिलेगा। अगर आप नहीं करवाएंगे 30 सितंबर तक भी मिलेगा, लेकिन इसके बाद हो सकता है आपका बंद कर दिया जाए। इसके अलावा देखेंगे नव भारत टाइम्स के द्वारा भी ये आर्टिकल दिया गया कि 30 सितंबर तक कर ले अपना राशन में ई Kyc, जो कि आप देख पाएंगे। तो ये क्लियर हो जाइए कि अब आपको 30 सितंबर तक मौका दिया गया है, आप 30 सितंबर तक करवा सकते हैं। आप कभी भी बिहार आते हैं तो अपने राशन डीलर के पास जाकर अपना ई Kyc प्रक्रिया को पूरा करवा सकते हैं। ऐसा बिहार के किसी भी ज़िला में है तो कोई परेशानी आपको नहीं होगी, आप आराम से वहाँ करवा सकते हैं। लेकिन इन राज्यों में रहते हैं तो फिर आपको परेशानी होती होगी, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग इस चीज़ों को लेकर कॉमेंट भी करते हैं। तो आशा और उम्मीद करता हूँ आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो इस video को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।